पृथ्वी बोली, भगवान, आपने जिन तीर्थों के महात्म्य का वर्णन किया है, उन्हें मैं सुन चुकी। अब मैं ये जानना चाहती हूँ कि आप सगुण साकार विग्रह धारण करके सदा किस क्षेत्र में शोभित होते हैं, जहाँ आपका उत्तम कर्म संपादन करके श्रेष्ठ गति प्राप्त की जाए। भगवान वरा कहते हैं, देवी कोकामुख तीर्थ का नाम तो मैं तुम्हें पहले बतला ही चुका हूँ, जो गिरिराज हिमालय की तलहटी में स्थित है। इसके अतिरिक्त दूसरा लोहारगल नाम का एक स्थान है, जिसे मैं एक क्षण भी नहीं छोड़ता। ऐसे तो ज्ञान की दृष्टि से चर अचर सारा जगत मुझसे व्याप्त है और कोई भी स्थान मुझसे रिक्त नहीं है। किंतु जो लोग मेरी गूढ़ गति को जानना चाहते हैं, वे मेरी आराधना में लगने की इच्छा से यथाशीघ्र कोकामुख जाने का प्रयत्न करें। धरनी ने पूछा, जगत प्रभु, जब आप सर्वत्र रहते हैं तो आप कोकामुख क्षेत्र को ही कैसे क्षेत्र श्रेष्ठ बतलाते हैं? तो भगवान वराह कहते हैं, वसुंधरे, कोकामुख क्षेत्र से बढ़कर कोई भी स्थान मेरे लिए श्रेष्ठ, पवित्र, उत्तम या प्रिय नहीं है। जो व्यक्ति कोकामुख क्षेत्र में पहुँच गया, वह पुनः इस संसार में जन्म नहीं पाता है। कोकामुख क्षेत्र के समान दूसरा कोई स्थान नहीं हुआ और न आगे होगा। वहाँ मेरी मूर्ति का गुप्त रूप से निवास है। पृथ्वी बोली, देवेश्वर, आप सर्वोपरि देवता हैं। भक्तों को अभय प्रदान करना आपका स्वाभाविक गुण है। अब इस कोकामुख क्षेत्र में जितने गोपनीय स्थान हैं, उन्हें मुझे बताने की कृपा कीजिए। तो भगवान वराह कहते हैं, देवी, जहाँ इसमें मुख्य पर्वत से सदा जल की बूंदें भूमि पर गिरती हैं, उस स्थान को जल बिंदु तीर्थ कहते हैं। वहाँ पृथ्वी पर मूसल की तुलना करने वाली पर्वत से एक धारा निकलती है, जिसका नाम विष्णु धारा है। जो वहाँ मात्र एक दिन रात उपवास करके यत्न पूर्वक स्नान जो करता है, उसे एक हज़ार अग्निष्टोम यज्ञों के अनुष्ठान करने का फल प्राप्त हो जाता है। और उसकी बुद्धि में कर्तव्य निर्धारण में कभी व्यामोह नहीं होता। फिर अंत में वह विष्णु धारा के तट पर ही मरने का सौभाग्य प्राप्त करके नित्य मेरी इस मूर्ति का दर्शन करता रहता है। इसमें कोई संशय नहीं है। उस कोकामुख क्षेत्र में एक विष्णु पद नाम का स्थान है। वसुंधरे, वहाँ भी मेरी मूर्ति है, किंतु इस रहस्य को कोई नहीं जानता। जो व्यक्ति वहाँ स्नान करके एक रात निवास करता है, वे मुझमें श्रद्धा रखने वाला व्यक्ति क्रौंच द्वीप में जन्म पाता है और अंत में जब प्राणों का त्याग करता है, तब आसक्तियों से मुक्त होकर मेरे लोक को प्राप्त हो जाता है।
इस कोका मंडल में चतुर्धारा नामक एक स्थान है, वहाँ ऊँचे पर्वत से धाराएँ गिरती हैं। जो मानव पाँच रात तक निवास करते हुए वहाँ स्नान करता है, वह कुश द्वीप में निवास करने के पश्चात मेरे लोक में स्थान पाता है। कर्म फल को सुख में परिवर्तित करने वाला वहाँ एक अनित्य नामक प्रसिद्ध क्षेत्र है, जिसे देवता लोग भी जानने में असमर्थ हैं। फिर मनुष्यों की तो बात ही क्या। श्रेष्ठ गंध वाली पृथ्वी वहाँ एक दिन रात निवास करके स्नान करने वाला पुरुष पुष्कर द्वीप में जन्म पाता है और फिर वह सभी पापों से मुक्त होकर मेरे लोक को चला जाता है। वही मेरा एक अत्यंत गोपनीय ब्रह्मसर नाम से प्रसिद्ध स्थान है, जहाँ शिलातल पर एक पवित्र धारा गिरती है, जो मेरा भक्त पाँच रात तक वहाँ निवास करके स्नान करता है, वह सूर्य लोक को प्राप्त होता है। सूर्य धारा के आश्रय में रहने वाला वह व्यक्ति जब प्राणों का त्याग करता है तो वह मेरे लोक को प्राप्त होता है। देवी, यही मेरा एक परम गुप्त स्थान है, जिसे धेनुवट कहते हैं। वहाँ ऊँची शिला से एक मोटी धारा गिरती है। मेरे कर्म में संलग्न जो पुरुष वहाँ प्रतिदिन स्नान करता है और सात रात तक रह जाता है तो उसे ऐसा माना जाता है कि उसने सातों समुद्रों में स्नान कर लिया। फलता वह मेरी उपासना में लगा हुआ सातों द्वीपों में विहार करता रहता है तथा अंत में मेरा ध्यान भजन करते हुए मरकर वह सातों द्वीपों का अतिक्रमण करके मेरे लोक को प्राप्त कर लेता है। वहाँ पर कोटिवट नाम का एक गुप्त क्षेत्र है, जहाँ वट वृक्ष की जड़ से निकलकर एक धारा बहती है। वहाँ एक रात तक निवास करके स्नान करने वाला मनुष्य मेरे उस पर्वत श्रृंग पर वट के पत्तों की संख्या के हज़ार गुने वर्षों तक रूप और संपत्ति से संपन्न रहता है। फिर देवी, पृथ्वी मृत्यु होने पर वह अग्नि के समान तेजस्वी होकर मेरे लोक को प्राप्त होता है। मेरे इस क्षेत्र में पाप प्रमोचन नाम का एक और गुप्त स्थान है। जो कोई वहाँ एक दिन रात रहकर स्नान करता है, वह चारों वेदों में पारंगत होकर जन्म पाता है। वहाँ एक कुशकी नाम की नदी है, जो मानव वहाँ पाँच रात्रि तक निवास करता हुआ स्नान करता है, वह इंद्रलोक में जाता है। कोशकी नदी से होकर वहाँ एक धारा बहती है, जो मनुष्य एक रात रहकर उसमें स्नान करता है, उसे यमलोक के घोर कष्टों को नहीं भोगना पड़ता। मेरा वह भक्त प्राणों का त्याग करके मेरे धाम में चला जाता है।
भद्रे, मेरे बद्री क्षेत्र में एक और विशेष स्थान है, जिसके प्रभाव से मनुष्य संसार सागर को लांग जाते हैं। उसका नाम है दंष्टांकुर और यही कोका नदी का उद्गम स्थान है। इस गो स्थान को जाने में सभी असमर्थ हैं, इस कारण लोग वहाँ जा नहीं पाते। वहाँ स्नान करके एक दिन रात पवित्र भाव से निवास करने वाला मानव शालमली द्वीप में जन्म पाता है, फिर मेरी उपासना से संलग्न रहता है। वह व्यक्ति प्राण त्याग करने के उपरांत शालमली द्वीप का भी परित्याग करके मेरे सन्निकट पहुँच जाता है। वहीं एक परम फलदायक दूसरा गुप्त स्थान भी है, जिसे विष्णु तीर्थ कहते हैं। वहाँ पर्वत के बीच से जल की धारा निकलकर कोका नदी में गिरती है। उस जल को त्रिस्त्रोतस त्रिस्त्रोतस कहते हैं। ये संपूर्ण संसार से मुक्त करने वाला है। पृथ्वी देवी, वहाँ स्नान करने वाला मनुष्य संसार के बंधन को काटकर वायु देवता के लोक को प्राप्त होता है और वायु का स्वरूप धारण करके ही वह वहाँ निवास करता है। फिर मेरी उपासना में संलग्न रहता हुआ वह व्यक्ति जब प्राणों का त्याग करता है, तब उस लोक से चलकर मेरे लोक में पहुँच जाता है। यही कोशकी और कोका के संगम पर एक श्री स्थान है, जिसके उत्तर भाग में सर्वकामिका नाम की शिला शोभा पाती है। वहाँ स्नान पूर्वक जो एक दिन रात निवास करता है, उसकी प्रशस्त एवं विशाल कुल में उत्पत्ति होती है और उसे जाति समर्था प्राप्त होती है, अर्थात पूर्व जन्म की सारी बातें याद रहती हैं। इस कोशकी कोका संगम में सरकामिका शिला के पास स्नान करने से मनुष्य स्वर्ग अथवा भूमंडल जहाँ कहीं भी जाना चाहता है या जो कुछ प्राप्त करना चाहता है, वह सब कुछ ही प्राप्त कर लेता है। मेरी आराधना में तत्पर रहने वाला मानव उस स्थान पर प्राणों के परित्याग करने के बाद सब प्रकार की आसक्तियों से मुक्त होकर के मेरे लोक में चला जाता है। भद्रे, कोकामुख क्षेत्र में मत्स्य शिला नामक एक गुह स्थान है। उस श्री स्थान पर कोश की नदी से निकली हुई तीन धाराएँ गिरती हैं। यदि उसमें स्नान करते समय जल में मछली दिखाई पड़ जाए तो उसे समझना चाहिए कि स्वयं भगवान नारायण ही मुझे प्राप्त हो गई। मत्स्य को देखने के पश्चात यजन पूजन करता हुआ पुरुष मधु और लाजा लावा से समन्वित अर्थ का प्रदान करे, जो मेरे ऐसे उत्तम एवं परम गुह श्रेष्ठ क्षेत्र में स्नान करता है, वह मेरु पर्वत के ऊपर उत्तर भाग में पदम पत्र नामक स्थान पर निवास करता है। कुछ दिन वहाँ रहने के पश्चात मेरे उस गोपनीय स्थान को जब छोड़ता है, तब वह मेरे लोक में चला जाता है। वसुंधरे, पाँच योजन के विस्तार में मेरा कोकामुख नामक क्षेत्र है। उसे जानने वाला पाप कर्म में लिप्त नहीं होता। अब एक दूसरे स्थान का परिचय सुनो। परम रमणीय इस कोकामुख क्षेत्र में जहाँ मैं दक्षिण दिशा की ओर मुख करके बैठता हूँ, वहीं शिला चंदन नाम का एक स्थान है, जो देवताओं के लिए भी दुर्लभ है। पुरुष की आकृति से संपन्न होने पर भी मैं वहाँ वराह का रूप धारण करके रहता हूँ। वहाँ सुंदर ऊँचा मुख और ऊपर तक उठे हुए ताड़ सहित मैं अखिल विश्व को देखता हूँ। देवी, जो मेरे प्रेमी भक्त मुझे स्मरण करते हैं तथा मेरे उपास्य कर्मों में रत रहते हैं, उनके पापों का सर्वथा नाश हो जाता है। अतः वह पवित्र आत्मा पुरुष संसार बंधन से छूट जाते हैं। ये महत्वपूर्ण कोकामुख स्थान गुहों में भी परम गुह है और सिद्धों के लिए परम सिद्धि प्रदाता है। साधक पुरुष सांख्य योग के प्रभाव से जिस महान सिद्धि को प्राप्त नहीं कर पाते, वही सिद्धि कोकामुख क्षेत्र में जाने पर सहज सुलभ हो जाती। वसुंधरे, ये रहस्य मैं तुम्हें बता चुका। महाभागे, तुम्हारे प्रश्न के उत्तर में मैंने श्री स्थानों का वर्णन कर दिया। अब तुम अन्य कौन सा प्रसंग सुनना चाहती हो? तो पृथ्वी देवी कहने लगी, मेरा कहा हुआ ये कोकामुख तीर्थ सर्वोत्तम स्थान है। पृथ्वी देवी, ये सबसे सर्वोत्तम स्थान है जो वहाँ जाकर दर्शन स्नान आदि करता है, वह अपने दस पूर्व के पुरुषों को और दस आगे होने वाले कुटुंबियों को तार देता है। फिर यदि वहाँ देवयोग से कदाचित शरीर का परित्याग कर देता है तो वह परम शुद्ध भगवत भक्त के कुल में जन्म लेता है। उसका मन एकमात्र मुझमें लगता है और वह मेरे धर्म का प्रचारक होता है। जो मानव प्रातः काल उठकर इसका सदा श्रवण करता है, वह शरीर त्यागने के पश्चात मेरे लोक में जाता है। उसके पाँच सौ जन्मों के सब पाप मिट जाते हैं और वह मेरा प्रिय भक्त हो जाता है। जो प्रातःकाल इस उपाख्यान को नित्य पढ़ता है, उसे मेरा उत्तम स्थान प्राप्त होता है, इसमें कोई संशय नहीं है।